ये सरदार सिंग कान्वेंट इंटर कालेज के यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है ये कच्छाठ पाठ एक सूचम जीव का वीडियो नमबर दो है इससे पहले आप वीडियो नमबर एक में सूचम जीव की परिभासा और उनके प्रकार के विसे में पढ़ चुके हैं अब यहाँ पर इन सूचम जीव से हमें क्या लाव हैं ये सूचम जीव जो कि हमें अपनी साधन आखों से दिखाई नहीं देते ये हमारे लिए किस प्रकार से लाबदायक हैं इस वीडियो में हम इस बिंदु पर चर्चा करेंगे तो सबसे पहला बिंदु आप देख पा रहे हैं सिर्का यानि कि एसेटिक आमल आपने अपने गरों में देखा होगा कि गन्ने का रस रख दिया जाता है और कुछ समय के बाद उसमें क्या है इसमें लाने लगती है एक विशेश प्रकार की आमले की खुस्टबू आती है और वो फिर क्या बन जाता है सिरका बन जाता है तो इस सिरके को बनाने का काम एक सुचमजीव करता है एक जीवाणू करता है जिसको एसीटो बैक्टर एसीटी के नाम से जाना जाता है ये जो जीवाणू है एसीटो बैक्टर एसीटी ये गन्ने के रस को सिरके के रूप में बनाने के लिए जिम्मेदार होता है ठीक है आपने अपने घरों में कई बारे चीज़ सुनी भी होगी कि गन्ने के रस में जब कीड़े पड़ते हैं तब उस इरके की रूप में तयार होता है तो वास्तों में कीड़े कुछ और नहीं यह सूचमजीव है कड़ पहुचते हैं और उस गन्ने के रस को वो एसीटी कमल यानि सिरके की रूप में क्या है तयार कर देता है बना देता है अब इन सूचमजीव का जो दूसरा बिंदो है देख रहे हैं बेकरी उतपाद यह ऐसे सूचमजीव जो हमें अपनी सामान आखों से दिखाई भी नहीं देते यह वास्तों में बेकरी उतपाद के लिए एक महत्तपुन भूमिका अदा करते हैं बेकरी उतपाद में जैसे आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं डबल लोटी है, बिस्केट है, केक है यह सब बनाने में एक सुचमजी होता है जिसको ईष्ट कहते हैं इसकी महत्तपुन भूमिका होती है असल में करते क्या है बेकरी उतपाद वाले यह इसका जो आटा होता है उसको गूस करके और एक भीगे कपड़े से अपने उतपादन करने से काफी समय पहले उसको रख देते है और फिर वहाँ पर हवा के माध्यम से इस्ट के कान पहुँच करके और उसमें अपना प्रजन करते हैं, अपनी संख्या को बढ़ाते हैं और तभी वो आटा इस बेकरी उतपाद के लिए तयार हो पाता है यानि यहाँ पर कौन माध्यम का अदा करता है इस्ट, बेकरी उतपाद में इस्ट एक सूचमजी होता है जो कि माध्यम का अपनी अदा करता है अच्छा तीसरा बिंदु है आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर प्रतिजैविक दवाईया एंटिबायोटिक मेडिसिंस आजकल इस प्रकार की रोग प्रत्रोधक दवाईयों का बहुत ज़्यादा प्रचलन है एंटिबायोटिक दवाईयों का बहुत ज़्यादा प्रचलन हो रहा है और इनको बनाने में कुछ सूचमजीओं का भी महत्पूर योगदान है आपने नाम सुना का एंटी बायोटिक्स वास्तों में इसके बारे मैं आप जानते हैं कुछ एंटी बायोटिक्स क्या होते हैं वास्तों में ये किसी रोग का इलाज नहीं है एंटी बायोटिक्स सोयम में किसी बीमारी का इलाज ना हो करके ये हमारे अंदर जो प्रकति प्रदत रोग प्रतुरोज़क छमता होती है यानि कि जो WVC यानि White Blood Carpocels की जो छमता होती है उसकी छमता को बढ़ा देते हैं या इस प्रकार से कहें हमारे सरीर में जो पहले से रोग प्रतुरोज़क छमता है उसकी सक्ती को बढ़ाने का काम करते हैं कौन? एंटी बायोटिक्स मेडिसिन यानि प्रतिजयविक दवाईया तो इसमें आप पहला नाम देख रहे हैं पेनिसिलीन पेनिसिलीन का बहुत ज़दा उपयोग होता है मेडिकल के छेतर में तो ये एक विशेस प्रकार के पेनिसिलीम नामक कवक से बनाई जाती है पेनिसिलीन किस चिस्टे बनती है? पेनिसिलीम नामक कवक के मादम से ये तयार की जाती है प्रतिजयविक उसदी तो ये भी सूचम जीओं का एक उपयोग है और दूसरा आप देख पा रहे हैं क्लोरे लिन ये भी एक प्रतिजयविक दवा है क्लोरे लिन और ये एक विश्यविस प्रकार के सैवाल क्लोरे ला नाम के सैवाल से तैयार की जाती है तो ये भी सूचम जीओं का एक महत्वपू दूद से दही बनाना, तो दूद से दही बनाने का काम भी एक सूचमजीव करता है, और जिसको हम लोग लैक्तो बैसिलस के नाम से जानते हैं, अब एक चीज़ आप ध्यान रखेगा, लैक्त नाम जहां पर मिले आप उसको दूद से जोड़ करके देख सकते हैं, जैसे दूद में पानी की मातरा को मापता है, क्या कहते हैं उसको, लैक्तो मीटर, दूद में पानी की मातरा को मापने का काम जंतर करता है, लैक्तो मीटर, तो वो लैक्तो मीटर होता है, और यह सूचमजीव क्या है, लैक्तो बैसिलस है, दोनों जगे पर लैक्त है, और एक जगे यहां पर आपको याद रखना है Lactobacillus, दूच से दही बनाने का काम करता है और यह एक परकार का सुच्छम जीव है, अगला क्या है? नाइट्रूजन इस्थरी करण, नाइट्रूजन इस्थरी करण, देखिए, जो हमारे वनस्पतियां है, इनकी ब्रधी के लिए, या इनक या इच्छे डंग से ग्रोथ के लिए जो है, नाइट्रूजन का महत्पूर्ण योगदान है, और आपने वाइव मंडल में देखा भी है, कि नाइट्रूजन का परसेंटिज कितना है? सबसे जदा, 78% नाइट्रूजन है, लेकिन इस नाइट्रूजन का पौधे उपयोग योगों में बदल करके मरदा में उसका क्या करते हैं? स्थरी करन करते हैं, जैसे आप देख पारें, एजेटोबैक्टर या राइजोबियम, तो ये एजेटोबैक्टर है, ये क्या है? ये मुक्त रूप से मिट्टी में पाया जाता है, और वाइव मंडल की नाइट्रूज जो दूइबीच पत्री पौधे होते हैं, इनकी जड़ों में पाया जाता है, जैसे कि आप देख रहे हैं, मसूर है, चना है, मटर है, सेम है, ऐसे बीच जिनको तोड़ने पर वो दो भरावर भागों में तूट जाते हैं, उनको दूइबीच पत्री कहते हैं, और इन पौ पायुमंडल की नाइट्रोजन को नाइटेड योगों में बदल करके मिट्टी में इस्तरी करन करता है, इसलिए जितने भी दूइबीच पित्री पौधे होते हैं, उनमें कभी यूरिया एक नाइट्रोजन का योगिक है, यूरिया इसका उप्योग नहीं किया जाता है, क् ठीक है, अगला क्या है, बहुत सारे सूचम जीओ ऐसे भी हैं, जो भोजन के रूप में उप्योग किया जाते हैं, जैसे कि जो समुदर तटी देश हैं, जैसे चीन है, जापान है, वहाँ पर जो समुदर में विस्यस प्रकार के सैवाल पाय जाते हैं, वहाँ पर इनका भोजन के रूप में किया जाता है, और आप देख रहे होंगे कि जो सबसे अधिक आयू अगर हम देखें तो इनी देशों में होती है, चीन जापान में, चुकि वहाँ पर पोश्चक तत्तों से परपून सेवाल उपस्थित होते हैं, और लोग इनका उपयोग अपने किया जाता है, जिसको हम लोग मस्रूम के नाम से जानते हैं, मस्रूम एक परकार का कवक है, मरतुप जीवी पोधा है, ये जीव जन्तुओं के या फसलों के सड़े गल या उससों से अपना भोजन पराप्त करता है, और इसका उपयोग हमारे यहां भोजन के इसमें किया ज इस वीडियो में इतना ही